आज मैं बनाने चारी पत्तों की सेप वाली मठ्री जिसे बनाके आप 15-20 दिनों तक स्टोर कर सकते हैं यह बहुत ही अच्छा लगता है एक बढ़ बनाके रख ले और बच्चे इसे 15-20 दिन तक इंजॉय कर सकते हैं आप भी चाय के साथ साम में खाईए तो चलिए बनाते हैं मच्री बनाने के लिए मैंने लिए एक कटोड़ी मैदा दो बड़े चम्मच रिफाइन रायल आधी छोटी चम्मच अजवाईन और एक चौथाई चम्मच आधी छोटी चम्मच से भी कम यह मंगडैला है इसको हम ब्लैक जीडा भी बोलते हैं और यह नमक मच्री का आठा थोड़ा सक्त रहता है पूरी से थोड़ा सक्त रहे गड़ें अजवाईन और आधी छोटी चम्मच सॉल्प डालेंगे इसे अच्छे से मिक्स करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी देखें इसे कड़ा आठा गूंदेंगे एक ही बार में ज्यादा पानी इना डालें थोड़ा थोड़ा करके डालें त्रवाट देखें अच्छा गुद्ग गया है बाटरी के लिए अब मैं इसे लीप बनाऊंगी आठी की चोटी चोटी लोया बनाँगी आठी की चोटी चोटी लोया बना लोंगी। इसके बाद मुझे ऐसे बेलना है थोड़ा इसको लंबा सेप में करेंगे क्योंकि हम लीप बना रहे हैं अब किनारे से मैं नहीं काटूंगी सिर्फ बीच बीच में इसको कट करूंगी कि यहां से यहां तक मैं नहीं करूंगी सिर्फ बीच में ऐसे बतला बतला करके अभी मैं इसको ऐसे मोड़के लीफ का सेप दूंगी यह देखिए ऐसे करके लीफ का सेप दूंगे अब मैं इने दीफ राइ करूंगी तेल गरम रहने के लिए मैं रख दिया था में अब इसे थोड़ा लो करके डीफ राइ करूंगी ताकि ये थोड़ा कुर्कूडा बने अब तेज आज पे कड़ेंगे तो ये कुर्कूडा ने बनेगा इसलिए दो करके छादें ये बराटी आप पल रबीज दिम के लिए स्टोर कर सकते हैं कि खराब ही होते हैं उसे तो नारा होने तेक तेले जो मैंने पहले डाले थे वो कुर्कूड़े हो गया है ये देखिए सुनाद्रा हो गया ये मुझे दो से तेन मिनट ही लगे इस तरने के लिए क्योंकि ये बहुत ही पतला पतला कटा हुआ था मेरे सारी मठरियां बनके तयार हो गई है आप इने सामके चाह के साथ इंज्वाइ करें अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें क्ष़ा अप्लीज खाज़ वीडियों क्ज्था था हुआ इंज्वाब करें